मित्रों, गुजराती में एक कहावत है जिसका हिंदी में ये मतलब होता है कि जिसके हाथ में सत्ता है उसके सामने हमने शानपंटी नहीं दिखानी चाहिए। It is futile to act over smart in front of a person who has power. इसका प्रत्यक्ष अनुभव, फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस चीन में जैक मा को हो चुका है और अभी भारत में फेसबुक, ट्विटर, नेटफ्लिक्स ये सबको होने वाला है, क्योंकि Information Technology Act, सूचना और प्रौद्योगिकी कानून 2000 के अंतर्गत सरकार लेकर आई है information technology intermediary guidelines and digital media ethics code rules 2021, या जिसे अनौपचारिक रूप से कहा जाता है Soft Touch Oversight, नरम या हल्के स्पर्श वाली देखरेख या निगरानी, जहाँ पर social media, digital news and OTT platforms जैसे नेटफ्लिक्स, उन पर सरकार ने कुछ और सख्ती और नियम लगाए हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं social media पर Soft Touch Oversight. पहला, कई बार हम पाते हैं कि ex boyfriend, ex husband, rejected lover, वो लोग किसी लड़की की private images, morphed images social media में सर्कुलेट करते हैं। तो नए नियमों में जैसे ही ऐसी कोई भी महिला या पुरुष कंप्लेन करे या उसका कोई प्रतिनिधि, पेरेंट, गार्डियन, लॉयर कंप्लेन करे, तो social media कंपनी ने विद इन 24 आवर्स वो जो भी नंगी तस्वीर है या मॉर्फ्ड इमेज है उसको हटाना होगा। सो वीमन सेफ्टी डिग्निटी पर सख्ती की गई। दूसरा, कोई भी ऐसे चीज़ें जो इलीगल है, pornography, gambling, riot, public order को नु-, अ, उत्तेजित करें या फिर भारत के विदेशों के साथ रिश्तों को ख़राब करें, ऐसे कंटेंट को उन्होंने हटाना होगा। ये सब की कंप्लेन रिसीव करने के लिए उन्होंने एक शिकायत निवारण अधिकारी, ग्रीवांस ऑफिसर अपॉइंट करना होगा। हर महीने कंप्लायंस रिपोर्ट सरकार को देनी होगी। कई बार हम ये पाते हैं कि social media कंपनी खुद ही किसी यूज़र की कोई पोस्ट डिलीट कर दे, उसका अकाउंट सस्पेंड कर दे, जैसा अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप के अकाउंट को ट्विटर ने बंद किया है, या भारत में ये कंगना रनावत का अकाउंट कुछ बार सस्पेंड करते हैं या उसकी कुछ ट्वीट्स को डिलीट किया जाता है। तो ऐसी सिचुएशन में social media कंपनी ने उस पर्टिकुलर यूज़र को कारण के साथ बताना होगा कि उन्होंने ऐसा क्यों किया है, और उस यूज़र को उन्होंने अपॉर्चुनिटी, अवसर देना होगा कि वो अपनी कुछ डिफेंस या अपील दे सके कि मैंने ये ऐसा लिखा था और इसे रिस्टोर कीजिए या कुछ। ये जो बड़ी social media कंपनी है उसको भी दो पार्ट्स में विभाजित किया जाएगा। एक होगी कि नॉर्मल साइज़ की या छोटी वाली social media कंपनी और दूसरी होगी significant social media intermediaries. For example, अगर हम भारतीय यूज़र्स के हिसाब से बात करें तो ट्विटर पर 1 करोड़ से ज़्यादा, इंस्टाग्राम पर 21 करोड़ से ज़्यादा, फेसबुक पे 41 करोड़ से ज़्यादा, यूट्यूब व्हाट्सएप पर भी 40-50 करोड़ से, से ज़्यादा हो रहे हैं। तो ऐसी बड़ी social media कंपनियों पर और भी ज़्यादा सख्त नियम किए जाएंगे कि उन्होंने 24/7 नोडल ऑफिसर नियुक्त करना होगा। मान लीजिए रात को 2 बजे भी कोई दंगा हो जाए या कोई ऐसी आपत्तिजनक पोस्ट डाल के सो जाए तो फिर सुबह तक रुक नहीं सकते, उसको बंद करवाना हो या कुछ काम करना हो, they will have to coordinate with law enforcement agency.
इसी के साथ जुड़ा हुआ एक और कंसेप्ट सेफ हार्बर। मान लीजिए ट्विटर पर किसी ने कुछ ऐसा कंटेंट डाल दिया कि उससे दंगे हो सकते हैं, तो क्या उसके लिए ट्विटर जिम्मेदार होगा? जवाब है ना, प्रोवाइडेड कि वो उस चीज़ को हटा दे, तब तक उसको इम्यूनिटी मिल जाती है। तो ये नए सॉफ्ट टच रूल्स में ये कहा गया है कि जब तक social media website भारत सरकार के गाइडलाइंस के हिसाब से या भारत सरकार या कोर्ट या कोई उसको नोटिस भेजे उस हिसाब से वो कंटेंट को रिमूव कर देगा, तब तक उसको इस प्रकार का सेफ हार्बर या लीगल इम्यूनिटी मिलेगी as per the Information Technology Act. अगर ये उन नियमों का पालन नहीं करेंगे तो शायद फिर वो जिसने वो पोस्ट डाला है वो यूज़र को तो सज़ा होने वाली है, लेकिन इन कंपनियों को भी कुछ हो सकता है। So this is one part social media. ये सॉफ्ट टच रूल में दूसरा पार्ट है digital news वेबसाइट्स। कुछ ऐसे जो पारंपरिक न्यूज़पेपर नहीं चलाते लेकिन उनका ब्लॉग, वेबसाइट, यूट्यूब चैनल के माध्यम से वो न्यूज़ दिखा रहे हैं। तो ऐसे सभी digital news वेबसाइट्स ने Press Council of India, cable TV network regulation वगैरह के नियमों का अनुपालन करना होगा और उन्होंने भी अपनी सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी बनानी होगी और एक कोड ऑफ एथिक्स डिज़ाइन करें, जैसा ये टेलीविज़न मीडिया की अपनी एक सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी वगैरह। और इसके अलावा Ministry of Information and Broadcasting, सूचना और प्रसारण मंत्रालय भी इसके लिए और कुछ समिति वगैरह बनाएगा। और सॉफ्ट टच में तीसरा पार्ट है ओवर द टॉप यानी O T T platforms. O T T platforms में ये नेटफ्लिक्स, यूट्यूब, डिज्नी हॉटस्टार वगैरह बोल सकते हैं। तो सबसे पहले उन्होंने अपने कंटेंट को क्लासीफाई करना होगा एज के हिसाब से कि you for universal सभी लोग देख सकते हैं, यू ए यानी सात साल या उसके ऊपर के लोगों के लिए उपयुक्त है, फिर उसी तरह थर्टी प्लस, सिक्सटीन प्लस या एडल्ट कंटेंट। और ये जो ऐसा जो भी क्लासिफिकेशन वाला लोगो या पोस्टर होगा वो उन्होंने कार्यक्रम के शुरुआत में ही दिखाना होगा ताकि व्यक्ति निर्णय ले सके ये मुझे देखना है या नहीं। दूसरा, ऐसे जितने कार्यक्रम हैं जिसमें कंटेंट थर्टी प्लस एज के लिए क्लासीफाई है तो उसमें पेरेंटल लॉक की सुविधा होनी चाहिए, यानी पेरेंट्स अपने टीवी या स्मार्टफोन या टैबलेट या जो भी है उसमें कुछ कोड डाल के रखे तो बच्चा छोटा भीम और पोकीमोन तो देख पाए, लेकिन अगर कोई एडल्ट टाइप के या थर्टीन प्लस वाले शो हैं तो वो ना देख पाए सिवाय कि पासकोड डाला जाए, ऐसी सिस्टम करनी होगी। हाँ, तो ये सब नियम बने हैं। Controversy क्या चलेगी, अभी कॉलम आज भी थोड़े आए हैं और भविष्य में भी आएंगे। कुल मिलाकर वही कि इससे वो गवर्नमेंट की oversight, निगरानी बढ़ती है और Freedom of speech और Civil rights ये सब का हनन होगा। ग्रेटा थनबर्ग और उसकी सहेलियाँ मुक्त रूप से अपना विरोध प्रदर्शित नहीं कर पाएंगी वगैरह वगैरह। और सामने डिफेंस में आर्ग्यूमेंट क्या हो सकते हैं कि गवर्नमेंट रेगुलेशंस आर नेसेसरी. खास करके आप पाएंगे अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप ने कैपिटल हिल में जो राइट्स करवाए उसके बाद ट्विटर, फेसबुक ने उसके अकाउंट को बैन कर दिया। लेकिन भारत में भी छब्बीस जनवरी पर ये किसान नेताओं ने जो आंदोलन करवाया और उसमें जो हिंसा हुई तो वहाँ पर उन्होंने इतने प्रोएक्टिवली काम नहीं किया। उल्टा ऐसा लगता है कि वो तो पैम्पर कर रहे हैं उस पूरे कॉज को और ऐसे साथ जो लोग जुड़े हैं। तो big tech company like Facebook या ट्विटर खुद तय करेगी कि क्या सही है और क्या गलत, तो फिर उन्होंने भी अपने लीगल डेमोक्रेटिक फ्रेमवर्क में काम करना होगा। और जहाँ तक ये बात है कि Freedom of speech और Civil rights और एक्टिविस्ट को परेशान किया जाएगा या खुल के बोलने नहीं दिया जाएगा, तो Supreme Court is there to protect the fundamental right to freedom of speech, expression, life, liberty. जैसे वो श्रेया सिंघल केस में सुप्रीम कोर्ट ने सब जजमेंट दिया था कि ऑनलाइन आप अगर कुछ लिखते हैं तो कब उस केस में उसे इलीगल माना जाए और कब Freedom of speech माना जाए। और अभी ये जो लेटेस्ट दिशा रवि बेल एप्लीकेशन वाला केस आया, उसी में भी कोर्ट ने पाया कि मात्र सरकार की नीतियों का विरोध करे वो देशद्रोह नहीं है। So there is the court mechanism is there. लेकिन ये मान के चलना कि सरकार बदमाशी ही करेगी इसलिए कोई नियम नहीं ही होना चाहिए। Freedom of speech and expression is more important than maintenance of law and order, तो ऐसा सोच के तो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन चलाना मुश्किल। तो Polity में सबसे बड़े तो आज यही समाचार थे। उसके अलावा अलग-अलग पेज में दूसरे कुछ समाचार वो भी जल्दी से देख लेते हैं Polity के बारे में। ये हमने अमेजॉन नेटफ्लिक्स की बात की तो अमेजॉन में ही एक नई वेब सीरीज़ बनी है तांडव। उसमें कुछ सीन, डायलॉग, शो ऐसा दिखाया गया है जिसमें लोगों की धार्मिक भावनाएँ आहत होती हो, हर्टिंग द रिलीजियस सेंटिमेंट्स। उस केस में अमेजॉन कंटेंट चीफ की कुछ अरेस्ट की बात चल रही थी, उसने इलाहाबाद हाईकोर्ट में एंटीसिपेटरी बेल के लिए अप्लाई किया तो हाईकोर्ट ने उसे रिजेक्ट कर दिया कि आपने वो जो भी आपत्तिजनक सीन थे उसको डिलीट कर दिए और माफ़ी मांग ली तो उससे केस ख़त्म नहीं होता, जो गलत काम हुआ है उसकी तो सज़ा मिलेगी। क्योंकि आप सब अपनी fundamental right to freedom of speech expression की बात करते हैं तो सामने फंडामेंटल ड्यूटी भी है। Under this article 51 A we have to promote the harmony, common brotherhood among the people of India. ये बंधुत्व की भावना, शांति, वो सब फैलाना भी ज़रूरी है। तो कुछ भी तो क्रिएटिविटी के नाम पर law and order problem create हो वो भी सही बात नहीं होगी। खैर आगे Polity का तीसरा समाचार, Indian Penal Code section 377, उसमें एक ज़माने में होमोसेक्सुअलिटी, समलैंगिक रिश्ते, उसे गैरकानूनी और उसमें सजा हो सके। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट में उसको डीक्रिमिनलाइज किया था। Consensual activities between same sex person not crime, आपस में सहमति से ऐसे जो रिश्ते बनाए जाएं वो गैर कानूनी नहीं माने जाएंगे। अब उसमें भी कुछ और आगे बढ़ रहे, कुछ लोगों ने पिटीशन डायल की कि Same Sex Marriage को भी परमिशन देनी चाहिए, ऐसे शा-, शादी ब्याह को रिकॉग्नाइज़ किया जाए लीगल तरीके से, ताकि उसमें जो डाइवोर्स या फिर बच्चा गोद लेना हो या उसको विरासत में पैसा मिले, वो सब के अंदर क्लैरिटी आए। उस पर भारत सरकार का स्टैंड क्या है? पहला, सुप्रीम कोर्ट ने अपने जजमेंट में होमोसेक्सुअलिटी को डीक्रिमिनलाइज किया है। उसका मतलब ये नहीं कि उसको लेजिटिमाइज किया है, वो चीज़ औचित्यपूर्ण है और उसको करनी चाहिए, या फिर कि ऐसी शादी करने का आपको अधिकार है अंडर आर्टिकल 21, ऐसी कोई बात नहीं है उस जजमेंट में। दूसरा, same sex marriage is not a fundamental right to life और right to privacy under article 21। और भारत के समाज के जो मूल्य है कि शादी महिला और पुरुष के बीच होती है, फिर बच्चे होते हैं और फिर उनकी अडॉप्शन, प्रॉपर्टी राइट्स, ये सब की जो अपनी पूरी व्यवस्था है उसके खिलाफ ये same sex marriage है। So we are opposed to this thing. खैर तो मित्रों, ये 26 फरवरी के इंडियन एक्सप्रेस में Polity के काम के समाचार देखे। पेज 1 पर दूसरा जानने लायक क्या है, इंटरनेशनल रिलेशन में पिछले साल पाकिस्तान ने भारत के ये लाइन ऑफ कंट्रोल पे 4600 बार सीज फायर का उल्लंघन किया था, लेकिन काफ़ी समय तक चर्चा मंत्रणा के बाद अभी दोनों ही देशों ने जॉइंट स्टेटमेंट इशू किया है कि अब से हम लोग ये लाइन ऑफ कंट्रोल का पालन करेंगे, सीज फायर को वायलेट नहीं करेंगे, उसके जितने भी पिछले समझौते हुए थे उन सबको माना जाएगा। पिछले 8 साल में शायद ये पहली बार ऐसा उन्होंने कोई जॉइंट स्टेटमेंट दिया है। आगे बढ़ते हैं पेज 2 3 4 5 6 7 पे आज एग्जाम के लिए कुछ काम का नहीं। पेज 8 पर्सन इन न्यूज़ में केरला मलयालम पोएट विष्णु नारायण नंबूथिरी का देहांत, नॉन आई एस एग्जाम में याद रखने की चीज़। पेज 9 बड़ा सा एडवर्टाइजमेंट काम का नहीं। पेज 10, पेज 10 और 11 पे जो कॉलम है तो उसमें जाने लायक मेन चीज़ तो थी ये soft touch oversight on social media, उसके मुद्दे हमने जान लिए। उसके अलावा वाले जो कॉलम है उन सब में चीज़ें ये हैं जो या तो हम पहले पढ़ चुके हैं या फिर पॉलिटिकल तूतू मैं में किए। मेट्रोमैन श्रीधरन ने केरला पॉलिटिक्स में बीजेपी को क्यों ज्वाइन किया उसकी कुछ निंदा, या फिर भारत और चीन के रिश्ते, सोल्जर विड्रॉ वगैरह। क्या नया जानने में कुछ है नहीं सिवाय कि ये, सिवाय कि ये सॉफ्ट टच गाइडलाइन जो हमने देख लिया। आगे बढ़ते हैं। पेज 12 एक्सप्लेन सीरीज़ में भी वापस वही सॉफ्ट टच गाइडलाइन मेन चीज़ हमने देख ली। दूसरी एक्सप्लेन सीरीज़ है बॉन्ड यील्ड में जो बदलाव आए हैं उससे क्या असर होगा, मैंने आपको आगे भी बताया। Bond yield as a topic not important so greatly for the scope of general studies. Basic theory जो समझनी थी कुछ दिन पहले हम समझ चुके हैं। पेज 13 एडवर्टाइजमेंट काम के नहीं। पेज 14 और 15 में भी एडवर्टाइजमेंट और छोटे तू तू मैं मैं टाइप के समाचार काम के नहीं। पेज 16 में भी ये नेशनल पॉलिटिक्स के समाचार में वापस वही सॉफ्ट टच गाइडलाइन और अमेजॉन का तांडव शो देख लिया हमने। Art and culture places in news में जानने लायक नई चीज़ है, झारखंड में Hazaribagh डिस्ट्रिक्ट के हिल एरिया में एक नई Buddhist monastery archaeological survey of India ने डिस्कवर की है। यहाँ पर बुद्धिज्म से जुड़ी हुई एक देवी तारा, उनकी मूर्ति मिली वरद मुद्रा में। वरद मुद्रा यानी जैसे कि वो हाथ से लोगों को वरदान दे रही है। और भगवान बुद्ध की भी मूर्ति मिली जहाँ पर वो भूमि स्पर्श मुद्रा में है। भूमि स्पर्श मुद्रा ऐसी है कि वो अपने राइट हैंड के फाइव फिंगर्स ज़मीन की ओर हैं, दिखा रहे हैं कि भगवान बुद्ध को एनलाइटमेंट मिला है। मित्रों, ये जो मुद्रा होती है अलग अलग बुद्धिज़्म में, उसके बारे में पहले भी शायद UPSC के एक आध एग्ज़ाम में पूछा गया तो हमारा ध्यान होना चाहिए। और ये जो दो किस्म की जो स्टैचू मिले हैं, उससे एएसआई वालों को लगता है कि ये Vajrayana बुद्धिज़्म, जो कि तांत्रिक फॉर्म ऑफ बुद्धिज़्म का एक संप्रदाय है, उसके साथ जुड़ा हुआ ये सेंटर हो सकता है। कुछ समय पहले फिर उन्हें शैव संप्रदाय की देवी महेश्वरी की भी मूर्ति मिली है, तो वो कुछ ऐसा दिखाता है कि यहाँ पर कल्चरल एजिमिलेशन हो रहा था कि बुद्धिज़्म भी शैविज़्म भी सब चल रहा था। आगे बढ़ते हैं पेज 17, स्टेट पॉलिटिक्स के समाचार कुछ नया जानने लायक नहीं। पेज 18 वर्ल्ड न्यूज़ में पर्सन इन न्यूज़ में नीरा टंडन, जो कि फर्स्ट इंडियन अमेरिकन लेडी है जी, जो प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए की Budget डायरेक्टर होंगी। वर्ल्ड Economy में वर्ल्ड बैंक की व्याख्या पॉवर्टी के बारे में ऐसी है कि एक्सट्रीम पॉवर्टी का मतलब है ऐसे लोग जो रोज़ाना 1.90 डॉलर से भी कम रकम पर जीवित हैं। हालांकि चीन की सरकार की डेफिनेशन इससे थोड़ी अलग है। वो कहते हैं कि एक्सट्रीम पॉवर्टी का मतलब है ऐसे लोग जो डेली 1.69 डॉलर से भी कम पर जी रहे हैं। और अगर ऐसी व्याख्या को हम मान के चले तो उस हिसाब से चीन सरकार बोलती है कि हमने करीब करीब 100 मिलियन लोगों को इस गरीबी रेखा से हटा दिया है। और चाइनीज़ प्रेसिडेंट शी जिनपिंग ने कहा है कि I am declaring total victory on rural poverty, संपूर्ण रूप से ग्रामीण गरीबी को मैंने हटा दिया है, मैं विजेता हो गया हूँ। बट क्रिटिक्स का ये कहना है कि वो तो आपने डेफिनेशन ही कम सेट की है इसलिए ऐसा दिख रहा है, वरना ये तो है नहीं कि 169 की जगह मान लीजिए कोई 1.70 डॉलर पर डेली जीवित है तो वो कोई उसके घर में घी दूध की नदियाँ बह रही है। खैर अभी हो सकता है इस पर इंडियन एक्सप्रेस कुछ और भी एक्सप्लेन सीरीज़ आगे निकाले, पॉवर्टी को अलग-अलग देश कैसे डिफाइन करते हैं और ये एब्सोल्यूट पॉवर्टी का जो कंसेप्ट कि इतने डॉलर से ज़्यादा या कम पर हम डिफाइन करें, उसकी जगह कुछ रिलेटिव पॉवर्टी कंसेप्ट और वो यूएनडीपी का मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स कि आपके घर में खाना कैसे पकाते हैं गोबर से या एलपीजी से, और ऐसा मिलता जुलता भारत का ये लेटेस्ट Economic Survey में सब बेयर नेसेसिटीज़ इंडेक्स, हो सकता है कुछ ऐसे कॉलम वगैरह चलेंगे तो कुछ और जानने लायक होगा तब देखेंगे। खुद से मित्रों ये सब सर्च करने की बैठने की ज़रूरत नहीं, वो जो कर रहे हैं उनको करने दो, वो जब परोस के लाए तो उसमें से अपने स्वाद के हिसाब से जो उपयोगी वो उतना खाना हमने खाना चाहिए। पेज 19 Economy में आज कुछ काम का नहीं। फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने कहा कि हमें बड़े बैंक चाहिए जो कि सेंट्रल विजिलेंस कमीशन से डरते न हो कि हम किसी को लोन देंगे और वो लोन वापस नहीं आया और ये सीवीसी वाले हम पर एक्शन लेंगे। ऐसा सरकारी बैंक के मैनेजर डरते डरते लोन ही पास नहीं करते, जिससे हमारी Economy ग्रो नहीं कर रही। मित्रों इस टाइप की बात वो पहले भी कह चुकी है आत्मनिर्भर भारत के अलग अलग स्पीच में, तो ये कोई नई चीज़ जानने में नहीं है। उसी तरह ये पेट्रोल डीजल पर केंद्र और राज्य के जो टैक्स लगते हैं उसमें कमी करना वो अभी मुश्किल है, ऐसा सीतारमन का कहना है कि धर्म संकट है और RBI गवर्नर कह रहे हैं कि केंद्र और राज्य ने मिलकर कुछ सोचना चाहिए, मतलब कि कम करना चाहिए। तो ये भी सब ट्रांजिशनल चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। कुछ दिन पहले याद करो कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का सब ऑनलाइन ट्रेडिंग रुक गया था, उसकी इन्वेस्टिगेशन चल रही है। एनएसई के ऑफिसर्स का बोलना है कि जो टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर थे उनकी कुछ तकनीकी खराबी के चलते हमारा चार घंटे तक सब ठप हो गया था ट्रेडिंग। SEBI ने कहा इस पर हम एक्शन लेंगे वगैरह। ये भी पूरी मित्रों माइक्रोस्कोपिक शेयर मार्केट की चीज़ हमारे लिए काम की नहीं। अभी इसको सोच के कुछ लोग कि नहीं नहीं ये तो मतलब एक मुद्दा बनता है ना कि अगर टोटल डिजिटल Economy और डिजिटल ट्रेडिंग करेंगे तो इसमें ये जोखिम रहता है अचानक सब ठप हो जाए। तो भाई वो तो ऐसा मुद्दा है कि आपको बाय डिफ़ॉल्ट पता होना चाहिए अपने सेल्फ कॉमन सेंस से। आगे पेज ट्वेंटी स्पोर्ट्स में आज जाने लायक कुछ नहीं, तो ये था शुक्रवार का न्यूज़पेपर।